देखिए, आज के इस वीडियो में आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल एक टिप लेके आई हूँ नीटिंग की। कभी कभी क्या होता है, इस तरीके से हम जो है सीधा सीधा बना लेते हैं कार्टेज स्टिचेस, देखिएगा इस तरीके से, और उन्हें जॉइंट करना पड़ता है। अगर हम उन्हें नॉर्मल जैसे हम शोल्डर जॉइंट करते हैं वैसे करेंगे तो कुछ इस तरीके से, देखिए जैसे हमने यहाँ पे शोल्डर जॉइंट किया है तो कुछ इस तरीके से जो है बन के आता है। थोड़ा सा जो है प्रॉब्लम क्रिएट करता है या सामने दिखने लग जाता है कि बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। जब आप सॉक्स बनाते हैं, कोई जूती बनाते हैं, कुछ भी आप बनाते हैं इस तरीके का, जब पाँव के नीचे आपने उसे जॉइंट करना होता है तो आप सीधे दो का जैसे हम शोल्डर करते हैं उस तरीके से करते हैं। क्या होता है, हमारे पैर में चुभने लगता है, अजीब सा हमें लगता है। तो चलिए इसी के साथ हम अपनी नीटिंग की ये स्पेशल सी ट्रिक जो है आज शेयर करेंगे। तो इस तरीके से जो आप बना रहे होंगे उसकी तरफ आपका धागा होगा, उसी को आप इस तरीके से थोड़ा ज़्यादा कट कर लीजिएगा और इसमें जो है अपनी जो है needle वो डाल लीजिए। यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, इस तरीके से धागा हमने डाल दिया है सुई में, ये हमारा इसी के साथ जो था अटैच था। तो अब इस तरीके से दोनों को ले लेंगे। देखिएगा यहाँ पे इस तरीके से। अब जो ये पहला वाला फंदा है, इसे जैसे हम क्या करते हैं यहाँ पे पर्ल करते हैं, यानी कि उल्टा बुनते हैं, वैसे ही अपनी सिलाई में से ऐसे डाल दीजिएगा। फिर बैक में जाइएगा, देखिएगा यहाँ से भी एक फंदा ले लीजिए आप और इसे ये एक फंदा लिया, इसे भी हमने उल्टा बना लेना है इस तरीके से। फिर क्या करेंगे, जो पहला वाला फंदा हमने उल्टा बनाया था सामने, तो अब इसे हम सीधा बुनेंगे, यानी कि नीट कर लेंगे इसे इस तरीके से, और इस फंदे को हम सिलाई से उतार भी देंगे इस तरीके से। हो गया यहाँ पे। फिर ये जो साथ वाला फंदा है इसका, इसे हम इस तरीके से उल्टा बना लेंगे और बैक वाले में इस तरीके से सीधा। देखिएगा यहाँ पे ये जो बैक वाला है इसमें ये वाले फंदे में इस तरीके से सीधा बना लिया और इसे गिरा भी दिया इस तरीके से। अब क्या करेंगे आगे, इसके साथ वाले में आप इस तरीके से उल्टा बना लीजिए और आगे वाले को इस तरीके से सीधा करके आप गिरा लीजिए। फिर अगले वाले को सेम वही करना है, इस तरीके से उल्टा बना लीजिए, बैक से इस तरीके से सीधा बना के फंदे को गिरा लीजिए। इसके अगले वाले को उल्टा बना लीजिए, फ्रंट से इसे सीधा बना के गिरा लीजिए। फिर इसे उल्टा बना लेंगे इस तरीके से, बैक वाले स्टिच को इस तरीके से सीधा करके हम उतार देंगे। फिर इसके अगले वाले को उल्टा बना लेंगे। ये उल्टा बना लिया हमने। नेक्स्ट को इस तरीके से हम गिरा देंगे सीधे की तरफ। फिर ऐसे उल्टा बना लेंगे, बैक में जाएंगे तो इसे इस तरीके से सीधा हम गिरा देंगे। फिर इसके साथ वाले को इस तरीके से उल्टा बना लेंगे, आगे आएंगे तो फ्रंट वाले को इस तरीके से सीधा बनाएंगे और गिरा देंगे। साथ में टाइट करते जाइएगा। ये देखिएगा, बिल्कुल भी पता नहीं लग रहा कि आपने इसे जो है यहाँ पे जॉइंट किया हुआ है। अब इसी तरीके से मैं इसे कंप्लीट कर दूंगी। देखिएगा इस तरीके से हमने जॉइंट कर लिया है, आप देख सकते हैं। ये देखिएगा बिल्कुल क्लोज से देखिए, पता ही नहीं लग रहा कि हमने इसे जो है सुई की हेल्प से दो अलग-अलग पार्ट्स को जॉइंट किया है। नीचे से देखिएगा बिल्कुल क्लोज अप करके, ये देखिएगा, ये देखिए बिल्कुल पता नहीं लग रहा कि आपने जॉइंट किया है। देखिएगा यहाँ पे धागा भी मैंने यहाँ पे साथ में रखा है ताकि आपको क्लियर हो जाए कि ये देखिएगा, ये देखिए, ये देखिए बिल्कुल आसान है। तो आप भी इस ट्रिक को ज़रूर एक बार अप्लाई कीजिएगा। साथ ही अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, हेल्पफुल रहा हो, इसे लाइक कीजिए, अपनी फैमिली और फ्रेंड्स का शेयर करना मत भूलिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। साथ ही अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो इसे फॉलो कीजिएगा। Thank you.